देखो बच्चों, अब मैथमेटिकल के हम एक नए चैप्टर पर आ गए हैं जिसका नाम है JACOBIAN. बड़ा आसान टॉपिक है, बहुत इजी है, इस कुछ नहीं, इसमें कोई खास ऐसी बात जो है, लेकिन अभी तो मैं फिलहाल तो इसका क्या मतलब है, JACOBIAN क्यों बनाया जाता है वो अलग बात है, लेकिन हम तो केवल अभी वर्किंग रूल पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर। वो किसी और वीडियो में मैं डाल दूंगा कि JACOBIAN में JACOBIAN क्यों बनाया जाता है और क्या फायदा है इसका। फिलहाल तो जो वर्किंग रूल है जो हमारे सिलेबस में है उसके अकॉर्डिंग ही बात करेंगे हम। मैं इसकी डेफिनेशन लिख रहा हूं पहले। Definition, let u and v are two functions, मान लीजिए दो फंक्शन है of independent variable x and y, दो वेरिएबल की, मतलब u फंक्शन xy की है, v भी फंक्शन xy की है। वैसे रफली लिख रहा हूं मैं, मान लीजिए u ऐसा हो सकता है, या यहां पे लिख देता हूं लो दैट इज करके u इक्वल टू ऐसा हो सकता है कि u के अंदर xy आ रहा है और v के अंदर भी xy आ रहा है। तो इस तरह की ये दो फंक्शन है हमारी xy के अंदर, ठीक है। देन एक तो मैं डिटर्मिनेंट बनाना है, सारणिक डिटर्मिनेंट कैसे बनाना है उसे ध्यान सुनना बस। एक फंक्शन पकड़नी है तुम्हें, मान लीजिए u पकड़ ली, तो पहली फंक्शन में, पहली रो में u का करना है पार्शियली x के, फिर u का ही पार्शियली करना है y के। सेकंड रो में सेकंड फंक्शन इस्तेमाल करोगे, v का करोगे x के और v का करोगे y के पार्शियली। तो ये जो डिटर्मिनेंट आएगा, इस डिटर्मिनेंट को ही uv का JACOBIAN कहते हैं, और with respect to x y के, ठीक है, इसी को बोलते हैं इज कॉल्ड JACOBIAN. क्यों बनाया जाता है वो तो इसकी वो इसकी एप्लीकेशन है, क्यों बनाया गया है, क्या जरूरत पड़ी, फिलहाल तो हम केवल वर्किंग रूल पढ़ रहे हैं यहाँ पर। इज कॉल्ड JACOBIAN, किसका कहेंगे JACOBIAN? Of u and v का। किसके रिस्पेक्ट में कहेंगे? With respect to x and y के। और इसके संकेत दो हैं एंड डिनोटेड बाय, इसका संकेत है पहला डेल यू ओवर, यहाँ पे लिखते हैं डेल, ब्रैकेट लगाते हैं, ऊपर तो लिखी जाएंगी सारी फंक्शन और नीचे लिखे जाएंगे जिसके रेस्पेक्ट में तुम कर रहे हो। ये संकेत देते हैं, बहुत से जे बनाते हैं और केवल फंक्शन लिखते हैं। तो ये वाला संकेत इतना अच्छा नहीं है क्योंकि इसमें ये डिफाइन नहीं किया गया कि किसके रेस्पेक्ट में किया जाता है, तो ज्यादातर संकेत ये वाला यूज होता है। अगर ये कहीं पर आ रहा है तो इसमें खुद अपने आप क्वेश्चन को देखकर पहचानना पड़ता है कि यू और वी किसकी फंक्शन रही होंगी। इसमें क्लियर है, ऊपर वाली फंक्शन है और जिसके रेस्पेक्ट में तुम कर रहे हो वो नीचे लिखे हुए हैं, ठीक। तो इसका मतलब ये जो डिटरमिनेंट तुमने बनाया है, इस डिटरमिनेंट को ही हम JACOBIAN कहते हैं और इसको ये दो संकेत देते हैं। तो नीचे लिखेंगे दैट इज, कहीं पे हमारे सामने ये आ गया इस तरह का लिखा हुआ, तो पढ़ेंगे JACOBIAN यू वी का with respect to X Y, और वो क्या है, ये डिटर्मिनेंट है। मैंने दोबारा लिख दिया है लो यहाँ पर डेल यू डेल वाई और नीचे आ जाएगा del V over del X और del V over del Y. ये जैसे मैंने ये JACOBIAN बनाया तो मैं दो फंक्शन लिए हैं, दो वेरिएबल लिए हैं। तो क्या ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है फंक्शन दो हो और वेरिएबल जो इंडिपेंडेंट है वो तीन हो? नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, क्योंकि हमने पहली रो में एक फंक्शन डाली है यू, दूसरी में डाली है दूसरी फंक्शन v। अगर मान लीजिए u function x y z की है और v फंक्शन भी किसकी है, एक्स वाई जेड की है, तो डिटरमिनेंट बनने का ही नहीं, क्योंकि फर्स्ट रो में तुम u डालोगे, उसका करोगे x के, u का करोगे y के, u का करोगे z के, तो कॉलम तो तीन हो गए और फंक्शन बनेंगे केवल दो ही, और डिटरमिनेंट का होता है उसमें रो और कॉलम सेम होना चाहिए, तो फिर डिटरमिनेंट नहीं बन सकता। तो एक बात तो ये तुम्हें ध्यान रखनी है, जितनी फंक्शन दी गई होंगी उतने ही वेरिएबल्स होंगे, तभी JACOBIAN बनता है, वरना JACOBIAN नहीं बनेगा। ठीक, जैसे मैंने दो फंक्शन डाली हैं, दो वेरिएबल डाले हैं, लेकिन हम फंक्शन बढ़ा दें, तीन फंक्शन कर दें और तीन वेरिएबल कर दें, तो ये डिटरमिनेंट बढ़ जाएगा, JACOBIAN बढ़ जाएगा। तो वो भी मैं तुम्हें यहाँ पर लिखवा रहा हूं। अगर मान लीजिए ऐसा हो जाए, u फंक्शन हो जाए एक्स वाई जेड की, एक मिनट को u1 कह दूं क्योंकि इतने वेरिएबल कहां से लाऊंगा मैं, u1 और फिर u2 कह दिया मैंने, f2 x y z की, और इसी तरह से मैंने u3 कहा, f3 x y z की। ये मतलब तीन फंक्शन लिए हैं मैंने, u1 u2 u3, किसकी, x y z की। अब तुमसे कोई पूछता है तो JACOBIAN निकालिए किसका, u1 u2 u3 का, किसके रेस्पेक्ट में, एक्स वाई जेड के। तो तुम एक डिटरमिनेंट बनाओगे, अब वो डिटरमिनेंट की फर्स्ट रो तो मुझे बताओ क्या बननी चाहिए। हम्म, बोलिए फर्स्ट रो क्या बननी चाहिए, डेल यू वन ओवर, बहुत बढ़िया, फिर ओवर डेल वाई, फिर डेल जेड। मतलब फर्स्ट रो पहली फंक्शन से स्टार्ट करोगे, दूसरे over del x, del u two over del u two over del z, तीसरी del u three over del y, u three over del z. बस जी ये बन गया JACOBIAN। इसको संकेत देना चाहो तो जे में भी लिख सकते हो, लेकिन केवल यहाँ पर लिखा जाएगा u one u two u three, x y z नहीं, केवल function u one u two u three. तो ऐसे चार बाई चार का बना सकते हो, पांच बाई पांच का बना सकते हो, तो वो तो क्वेश्चन पर डिपेंड होता है। जल्दी नोट कर लीजिए इसे। देखो बच्चों, डिटरमिनेंट तुम बहुत अच्छी तरह से जानते हो, इसलिए एक बात का ध्यान रखना, तो वो तुम्हें क्वेश्चन सोल्व करते हुए फायदा देगा। अगर किसी डिटरमिनेंट के अंदर प्रिंसिपल डायगोनल के ऊपर या प्रिंसिपल डायगोनल से नीचे के सारे एलिमेंट जीरो हो जाएं या दोनों साइड के जीरो हो, तो उस डिटरमिनेंट की वैल्यू डायगोनल के एलिमेंटों की मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही होती है एकदम डायरेक्ट। जैसे कि मान लीजिए मैंने रफ एग्जांपल दे रहा हूं मैं, यहां मान लीजिए एक्स वन आ गया, यहाँ जीरो आ गया, यहाँ जीरो आ गया, फिर मान लीजिए यहाँ पर जीरो आ गया, यहाँ पर एक्स टू आ गया, यहाँ पर जीरो आ गया, जीरो, यहाँ पर सेवन डाल दीजिए, यहाँ पर एक्स थ्री डाल दीजिए। तो देखिए ये प्रिंसिपल डायगोनल है इसका तीन बाय तीन का, और इसके ऊपर के सारे क्या हो गए हैं, जीरो हो गए हैं, जीरो। तो इसका डायरेक्ट जो इसकी वैल्यू आएगी x one into x two into x three, बस ये। अगर प्रिंसिपल के नीचे के सारे जीरो जाएं तो भी यही आएगी, दोनों तरफ के जीरो हो तो भी यही आएगी, तो डिटरमिनेंट को खोलने की जरूरत नहीं पड़ती। सही है। इसी पर मैं तुम्हें एक विशेष नोट लिखवा रहा हूं, इसी का फायदा उठाते हुए। अगर कभी क्वेश्चन ऐसा आ गया, ध्यान से सुनना मेरी बात को, मान लीजिए you one function दी है केवल एक्स वन की, उसमें केवल एक्स वन है, you to function है एक्स वन और एक्स टू की, you three function है x one x two x three की। इसी तरह से मैंने इन जनरल बता रहा हूं मैं, इस नोट को जरूरत नहीं है इन जनरल करने के लिए, फिर बता रहा हूं मैं। यू एन वो फंक्शन है x one x two x n की। अब तुमसे कहा जाता है कि भाई यहां पर एन फंक्शन दी गई है, कौन कौन सी, u one u two u three u n, कितने वेरिएबल की, x one x two x n, n variable तो है, ठीक। भाई इसमें एक्स वन डाला तो तुम अपने पास जीरो एक्स टू डाल दो, जीरो एक्स थ्री डाल दो, इसे क्या पड़ रहा है। तो मेरा कहने का मतलब वेरिएबल्स जो लिए गए हैं वो एन ही लिए गए हैं और फंक्शन भी you sorry N है। अगर तुमसे कहा जाता है JACOBIAN निकालिए u one u two dot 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 u n upon किसका, x one x two x n के रेस्पेक्ट में निकालिए, तो तुम हंड्रेड परसेंट एक डिटरमिनेंट बनाओगे। यहां पर लिखोगे पहली function del u one over del x one, फिर u one over del x two, dot dot करोगे, del u one over del x n करोगे, सेकंड रो बनाओगे तो दूसरी फंक्शन इस्तेमाल करोगे, हम्म, u two over del x two और dot dot del u two over del x n. इसी तरह से लास्ट वाली row over del x one, लास्ट में
Del U N upon del X.
दिमाग लगाओ, u1 का x1 के रेस्पेक्ट में, तो u1 के अंदर x1 है तो डिफरेंशिएशन होगा, कुछ ना कुछ तो आएगा ही, ठीक जी। तो मैं बता नहीं रहा क्या होगा, मैंने वैसे लिख दिया इसकी वैल्यू आएगी। ये बताइए क्या इसकी वैल्यू आएगी? U1 का x2 के, u1 में x2 होगा ही नहीं। अगर मान लीजिए तुमसे कोई क्वेश्चन कह दे u1 बराबर है three sine x one plus के फाइव, जरा u1 का पार्शियली x2 करिए, जब x2 है ही नहीं तो जीरो हो गया, तो इसका मतलब ये वाली टर्म जीरो आएगी।
Yes, sir. Yes, sir.
अगली उस अगला आएगा u1 का x3 के, तो u1 में तो x3 है ही नहीं, तो इसका भी जीरो होगा। लास्ट तक ये सब जीरो हो जाएँगे, हो जाएँगे। अब इसे देखो u2 को, u2 में x1 भी x2 भी है, तो u2 का x1 के भी होगा और x2 के भी होगा, ये यहां तक के तो आएंगे और उसके बाद के सारे जीरो होते हुए चले जाएंगे। बिल्कुल लास्ट वाले में जाइए, del U N over del X one आएगा क्योंकि यू एन में एक्स वन है। इसी तरह से del U N over del X two भी आएगा और लास्ट में del U N over del X N भी आएगा। चेक करिए इन सबको, ए यहां तक की बात करें, देखो यू एन का एक्स वन के, यू एन का एक्स टू के, यू एन का एक्स एन के, क्योंकि यू एन के अंदर एक्स एन भी है, तो ये सब निकलेंगे। तुमने यहां पे ध्यान से देखा कि प्रिंसिपल डायगोनल के ऊपर के सारे एलिमेंट जीरो हो गए हैं। तो यदि कोई पूछने लगा डिटरमिनेंट को सोल्व करिए, तो क्या सोल्व होगा? Del U one over del X one into
Del U upon del X.
into del U N over del X N. तो यदि कभी कोई क्वेश्चन तुमसे ऐसा पूछे, इस टाइप का पूछे, तो डिटरमिनेंट बनाने के चक्कर में मत पड़ना है, सजाने के। क्या है इस क्वेश्चन की विशेषता, देखो नोट क्या है, यू वन केवल एक्स वन हो, यू टू में एक्स वन और एक्स टू हो, यू थ्री में X one X two X three हो, ऐसा क्वेश्चन हो कभी और तुमसे पूछा जाए कि JACOBIAN निकालिए U one U two U N का X one X two X N के, बस तुम्हें करना क्या, डिटरमिनेंट मत बनाना, शॉर्टकट लगाना, ये शॉर्टकट बन गया, बस यू वन का कर देना एक्स वन के इंटू करना, यू टू का एक्स टू के इंटू करते जाना और यू एन का एक्स वन के, बस। तो इस शॉर्टकट से तुम क्वेश्चन कर सकते हो, वरना डिटरमिनेंट बना के भी कर सकते हो ये तो। तो ये शॉर्टकट बता दिया मैंने कि अगर कभी इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए और JACOBIAN निकालना पड़ जाए तो ये शॉर्टकट लगा दीजिए, दो मिनट में क्वेश्चन हो जाएगा। कंप्लीट कर दीजिए नोट को जल्दी से। देखिए पहली एक्सरसाइज में बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन लिया हमने, x की वैल्यू ये है, y की वैल्यू ये है, और हमें दो पार्ट प्रूफ करने हैं।
इसको देखो, इसे क्या पढ़ेंगे, JACOBIAN किसका, एक्स वाई का, किसके रिस्पेक्ट में, आर थीटा के। और इसको देखना ये क्या लिखा हुआ, JACOBIAN निकालना आर थीटा का, किसके, एक्स वाई के। ठीक है, अब हम इस क्वेश्चन को करेंगे, ध्यान से देखना, पहला पार्ट करूंगा मैं, पहले एक बार क्वेश्चन देखिए, सॉल्यूशन देखिए, एक मिनट। देखिए एक्स बराबर कितना है, आर कोस थीटा, और वाई बराबर कितना है, आर साइन थीटा। हम इससे दो संबंध और बना सकते हैं, कैसे, दोनों का स्क्वायर करके जोड़ दें तो क्या बन जाएगा, आर स्क्वायर। दोनों को डिवाइड कर दें, वाई अपॉन एक्स याद होगा तुम्हें, तो टेन थीटा, तो थीटा की वैल्यू यहां से आ जाएगी tan inverse y upon x, और यहां से आर की वैल्यू बैठ जाएगी x square plus y square की पावर वन बाई टू। ये रहा। ये एक्स और वाई है, एक्स वाई फंक्शन किसकी है बताइए, एक्स फंक्शन है आर थीटा की, वाई की किसकी फंक्शन है, आर थीटा की। इस वाले में पहले पार्ट में क्या चाहिए हमें, फंक्शन कौन है, एक्स वाई, किसकी होनी चाहिए, आर थीटा की, तो ये तो इससे हो जाएगा। और सेकंड पार्ट में देखियो फंक्शन किसा बनाया गया, आर थीटा को, किसकी, एक्स वाई की, ये रही आर फंक्शन एक्स वाई की, थीटा फंक्शन ये रही, तो सेकंड पार्ट के लिए इनसे काम हो जाएगा। सही है, ठीक जी। तो मैं एक पार्ट करूंगा, एक तुम्हारे लिए छोड़ दूंगा। चलो जी पहला पार्ट कर रहा हूं मैं, बताइए मुझे क्या निकालना, पार्ट फर्स्ट, पहला पार्ट JACOBIAN निकालना है मुझे एक्स वाई का आर थीटा के रेस्पेक्ट में। बताइए सारणी क्या बनेगा, बहुत बढ़िया, डेल एक्स ओवर, फिर
Del x upon del
नहीं, एक ही फंक्शन इस्तेमाल होती है, पहली रो में पहली फंक्शन, दूसरी रो में दूसरी फंक्शन, बस एक मिनट बस, del y over del r और del y over del theta. सोचिए एक्स क्या था, आर कोस थीटा, तो बताइए del x over del r कितना आएगा, बस आर पे ध्यान देना, आर का वन कोस थीटा ऐसा कैसा ही, del x over del theta कितना आएगा, आर नुका नहीं कोस थीटा का माइनस साइन थीटा। वाई बराबर क्या था, r sine theta, r sine theta था, आर साइन थीटा, तो बताइए del y over del r कितना आएगा, आर का वन केवल साइन थीटा, और del y over del theta कितना आएगा, आर कोस थीटा। भर दीजिए इसके अंदर, सब वैल्यू निकाल दिए मैंने एक साइड में। वैसे तुम डायरेक्ट यदि तुम जानते हो तो सीधा यहीं लिख दो करो, वरना अलग निकाले दिखा दी मैंने।
ठीक है।
बताइए इसकी वैल्यू कितनी आई, इसके,
Minus sin
Minus
इसके,
sin theta.
इसके आर कोस थीटा करो, इसकी मल्टीप्लाई इधर
R cos theta. R cos square theta plus R.
plus R common, answer आ गया।
Yes sir.
तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना इनके अंदर। चलिए करिए इसको जल्दी से।
बच्चों एक क्वेश्चन लिखा हमने, क्वेश्चन नंबर सिक्स। एक्स की वैल्यू ये दी है, वाई की वैल्यू ये दी है, JACOBIAN पूछा है एक्स वाई का थीटा और फाई के। सारणिक बना दिया है मैंने कि पहले एक्स लेंगे फर्स्ट रो और सेकंड रो में लेंगे वाई, तो ये चीज तुम्हें निकालनी है बस, और यहाँ भरनी है और आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो पहले हम इनको अलग निकाल लेते हैं। कौन बच्चा बताएगा एक्स के थीटा के रिस्पेक्ट में क्या होगा? बस थीटा पे ध्यान दीजिए, बाकी सब ये सारा क्या है हमारे लिए कांस्टेंट, इसमें आ रहा फाई, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा कॉस थीटा, और बाकी ये सारा ऐसा का ऐसा ही जैसा भी है, साइन स्क्वायर फाई पूरे की पावर वन बाई टू। अब करना है हमें del x over del theta, sorry phi, phi के, देखो साइन थीटा कांस्टेंट रहेगा लेकिन हमारा फाई अंदर आ रहा, तो टी मान करो, टी की power one by two, one by two, one minus C square sine square phi पूरे की power one by two minus one minus के वन बाई टू, फिर अंदर वाले करो वन का जीरो माइनस के सी स्क्वायर साइन स्क्वायर बताओ two sine phi cos phi, ये होगा, सही है।
Yes sir.
थोड़ा सा आसान कर लीजिए, जब टू से टू कट जाएगा, माइनस को बाहर निकाल सकते हो, सी स्क्वायर को बाहर निकाल सकते हो, साइन फाई ये रहा, कोस फाई ये रहा, ये पावर माइनस की है, नीचे ले सकते हो वन माइनस सी स्क्वायर और साइन स्क्वायर फाई। देखिए थीटा फाई में थोड़ा सा सही से देख लेना, मैं जल्दीबाजी में गड़बड़ कर जाता हूं। वाई का थीटा के सापेक्ष करो, वाई ये रहा, इंटू में साइन थीटा भी तो था, साइन थीटा, इस वाले करो वाई का थीटा के कोस थीटा का
Minus के sine theta cos phi
इंटू में कोस फाई, और del y over del phi करो, बताओ माइनस के कोस थीटा नहीं रहेगा साइन फाई, बस ये रहा।
minus के
अब तुम्हें यहां भरना है और सोल्व कर देना है, समझ में आ गई बात तुम्हें? बस एक मिनट ध्यान दो, मैं आंसर मिला देता हूं। चलो बाई वन से चलते हैं। बाई वन में निकालना था JACOBIAN एक्स वाई का किसके रिस्पेक्ट में, थीटा और फाई के। डिटरमिनेंट सोल्व करो, इसकी गुणा इसमें होगी, इसका मतलब del x over del theta into लिखा जाएगा del y over del phi, फिर minus del y over del theta into लिखा जाएगा del x over del phi. तो यहां भर लो या यहां भर लो, एक ही तो बात है। अब मैं नीचे भरूंगा इसे और थोड़ी सी कैलकुलेशन करूंगा जिससे कि आंसर मिल जाए। भरे? चलो जी, सबसे पहले del x over del theta की वैल्यू ये रही, सी और अंडर रूट में लिख लूं अब तो नहीं, सी नहीं कोस है, यहाँ कोस थीटा और अंडर रूट में है one minus C square phi, ठीक है।
square sine square phi
और इसकी value del y over del phi की, a del y over del phi की वैल्यू ये रही माइनस के cos theta cos phi,
Sine phi.
sine phi है,
Yes sir.
साइन फाई, फिर minus del y over del theta ये रहा तो प्लस हो जाएगा है Sine theta cos cos phi.
Minus Yes, sir.
अब क्या आएगा, del x over del phi, ये रहा सारा, माइनस आएगा, फिर माइनस के सी स्क्वायर आएगा, साइन फाई आएगा, कोस फाई आएगा, साइन थीटा भी आएगा और अंडर रूट भी आएगा।
One minus C square sin
Minus
देखिए हमारे हिसाब से तो आंसर ये है, लेकिन किताब में ये आंसर नहीं दे रखा, थोड़ा सा एलसीएम एलसीएम लेके सही कराया, तो वो भी तुम भी कर दो। अब बताओ ये पूरे में अंडर रूट एलसीएम ले दो, तो one minus C square sine square phi, ये अंडर रूट यहाँ जाएगा, ये अंडर रूट हट जाएगा, ये माइनस है तो माइनस को बाहर लिख लेता हूँ, कोस थीटा यहाँ है, कोस थीटा यहाँ है, तो कोस स्क्वायर थीटा जाएगा इंटू साइन फाई, और यहाँ बचेगा one minus C square sine square phi, ये रहा। फिर प्लस इसमें देखो माइनस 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 हो जाएगा माइनस, यहाँ देखो साइन थीटा यहाँ है और एक साइन थीटा ये रहा,
sine square theta
Sin square
कोस फाई ये रहा, कोस फाई ये रहा,
cos square phi
फाई इंटू में है साइन फाई, इंटू में सी स्क्वायर भी है।
C
बस थोड़ा बहुत इसमें एलसीएम एलसीएम लेके कॉमन वॉमन लेके सोल्व करने की कोशिश करना। बताओ कॉमन क्या आ सकता है सारे में से,
Cos square
cos square phi
कोस स्क्वायर नहीं, कुछ भी नहीं आ रहा, साइन फाई आ जाएगा, साइन फाई माइनस के साइन फाई कॉमन ले लीजिए, माइनस के साइन फाई, यहाँ बचेगा कोस स्क्वायर थीटा, अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए, कोस स्क्वायर थीटा माइनस हो जाएगा, हाँ C square cos square theta भी आएगा, साइन स्क्वायर फाई भी आएगा, ये रहा।
C
अब यहाँ बताओ माइनस कॉमन ले लिया था प्लस हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा,
Plus sin square theta.
cos square
कोस स्क्वायर फाई हो जाएगा, साइन फाई बाहर और सी स्क्वायर भी हो जाएगा।
square
देखिए कुछ फायदा होगा, थोड़ा बहुत देख लो, वो तो कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। ये इन दोनों में कुछ फायदा हो जाए, इन दोनों में, इन दोनों में सी स्क्वायर कॉमन ले लो और कॉमन देखियो नहीं आना है कुछ भी, माइनस के साइन फाई, हम्म तुमने कहा यहाँ पर कोस स्क्वायर थीटा और माइनस के क्या कॉमन लो, कुछ भी नहीं, सी स्क्वायर कॉमन लेना कोई फायदा नहीं होने का ज्यादा जो है, चलो कोई बात नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सी स्क्वायर कॉमन ले लिया, लो लिख लिया मैंने, माइनस कॉमन ले लिया था तो कोस स्क्वायर थीटा और कोस साइन स्क्वायर फाई, मुझे आंसर देखना क्या लाना, देखियो आंसर में आंसर क्या लाना, और अपॉन में ही चली रहा है under root one minus C square sine square phi. हम्म क्या आंसर लाना, एक मिनट बच्चे आंसर मिलाने की कोशिश करेंगे हमेशा किताब से।
दो
देखो बच्चों इसने आंसर में सब जगह कोस लाया, वो साइन को हटाई दिया है, ठीक जी, तो साइन को हटाना है, कोस में चेंज करना है ऊपर वाला केवल।
Yes, sir.
यहां देखो ये कह रहे हैं इसके अंदर कॉमन क्या लिया,
Cos का थीटा दोनों से लिया था
इसमें
सर पहले वाले
Yes.
अच्छा इसको यहाँ से हटाऊं पहले, अब तुम बताकर चुप हो जाते हो, मुझे कैसे लेगा पता फिर, या तो पूरा बताया करो उस बात को। माइनस के साइन फाइव, अरे कुछ मत करना, तुम जहां साइन स्क्वायर है ना वन माइनस साइन स्क्वायर लिख दियो, बस अपने आप आ जाएगा। ये थीटा है, ये सी स्क्वायर है, कोस स्क्वायर थीटा है, one minus cos square phi कर दियो, प्लस साइन स्क्वायर को one minus cos square theta और कोस स्क्वायर फाइव और बाहर है सी स्क्वायर। अब ये कट फिट जाएंगे, जो होगा वही आंसर आ जाएगा।
C square nine
अब अपने आप कर लियो तुम जो करना, ठीक है, अंदर मल्टीप्लाई करके कट जाएंगे। देखो ये वाला कट जाएगा, ये माइनस का, और ये वाला आएगा C square cos square phi plus का, हाँ ये कट जाएंगे, अपने आप देख लेना बस।
plus हाँ।
ठीक है बच्चे, ऐसा करो। देखो बच्चे क्वेश्चन नंबर है नाइन, उसमें कहा है y one cos x one के बराबर है, y two sine x one cos x two के है, y three sine x one sine x two cos x three के है। इसी तरह से वाई एन दिया है ये। अगर तुम ध्यान से देखो ऊपर वाला वाई वन जो है केवल फंक्शन है एक्स वन का, दूसरा वाला फंक्शन है एक्स वन और एक्स टू भी आ रहे हैं, तीसरे में एक्स वन भी आ रहा है, एक्स टू भी और एक्स थ्री भी, और लास्ट वाले में आ रहा है x one x two x n तक के आ रहे हैं, ठीक।
Yes sir. Yes sir.
और JACOBIAN पूछा वाई वन वाई टू का, तो हम डिटर्मिनेंट क्यों बनाएं, हम तो शॉर्टकट से कर देंगे भाई, वाई ये संकेत दे दो या ऐसा लिख दो, अपॉन क्या del x one x two x n, एक ही बात है। तो मैं शॉर्टकट लगा रहा हूं यहां पर। शॉर्टकट क्या कहता है, अगर ऐसा हो जाए तो पहली फंक्शन का केवल एक्स वन ने करना इंटू वाई टू का ओवर एक्स टू करना, वाई थ्री का ओवर एक्स थ्री के करना, और ऐसे ही करते जाना, गुना कर देना, बस आंसर आ जाएगा वाई एन का एक्स एन के।
Del del Y
ये बताइए ये कितने गुणनखंड लिखे हैं, फैक्टर कितने आए हैं, ये वाई वन, ये y two, y three, y n, अरे एन फैक्टर हैं, ठीक है।
yes.
अब इन सब की मैं वैल्यू निकाल रहा हूं, ऊपर देखते जाओ, बस दो मिनट का ध्यान देना। चलिए जी पहले वाले फैक्टर में आओ, वाई वन का एक्स वन के, ये रहा वाई वन, वाई वन का एक्स वन के माइनस के साइन एक्स वन, फिर दूसरा फैक्टर करेंगे अब वाई टू का एक्स टू के, वाई टू का एक्स टू करना, एक्स टू के, ये कांस्टेंट है तो माइनस के साइन एक्स वन तो कांस्टेंट इंटू में साइन एक्स टू। अब तीसरा फैक्टर बताना ये वाला वाई थ्री का एक्स थ्री के, बस यहाँ एक्स थ्री है तो माइनस के sine sine x two sine x three, ऐसे ही करते हुए चले जाओगे।
Sine x
लास्ट वाले का बताना बस इस वाले का minus sine x one into sine x two dot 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 यहाँ तक के sine x n minus one के तो नहीं, और जब इसका करोगे तो इसका आ जाएगा साइन एक्स एन माइनस बाहर लगा दिया।
yes आ गया
यहां तक समझ में आ गया? देखो इस वाले करा, ए इस वाले का, इस वाले का माइनस के sine x one x n. अब बस इसको प्रूफ करना, तो प्रूफ बता रहा हूं मैं, ध्यान दो। कुल कितने फैक्टर थे ये? एन गुणनखंड थे, हर फैक्टर में माइनस है, तो माइनस को यदि बाहर लिखा जाए तो माइनस के पास कितनी आएगी? एन आएगी। तो पहले फैक्टर में क्या बचेगा?
sine
साइन, दूसरे वाले में बस और नहीं लिख रहा मैं।
sine
और लास्ट वाले में साइन एक्स वन से लेकर sine x two into dot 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 तक साइन एक्स एन तक। कोई दिक्कत है यहाँ तक? चलो जी, अब एक बात और बता दो, बस छोटी सी बस। अगर कहीं पे ये लिखा हुआ हो एक्स, फिर लिखा हो एक्स वाई, तीसरे में लिखा हो एक्स वाई, एक मिनट को, तो बताइए एक्स की, एक्स की पावर कितनी हो गई? तीन तो हो गई। यहाँ देखिए साइन एक्स वन इस वाले गुणनखंड में भी है, साइन एक्स वन इसमें भी है, साइन एक्स वन लास्ट वाले में भी है, सारे में एक्स वन है। तो क्या लिखोगे बताओ? साइन एक्स वन की पावर कितनी आएगी? एन, एन फैक्टर है, एन गुणनखंड है, हर फैक्टर में साइन एक्स वन है। अब साइन एक्स टू को देखना, साइन एक्स टू पहले वाले में नहीं है, दूसरे में है, फिर अगले में भी होगा, तो इसकी एक पावर कम हो जाएगी, तो साइन एक्स टू की पावर एक कम, उससे साइन एक्स थ्री की पावर एक कम, एन माइनस डॉट डॉट करना, साइन एक्स एन बस इसमें आएगा और किसी में नहीं होगा, क्योंकि वाई थ्री में एक्स थ्री तक होंगे, वाई फोर में एक्स फोर तक होंगे, तो वाई एन एक्स एन में इसमें ही आएगा लास्ट वाले में, तो डाट लास्ट में लिख देंगे केवल साइन एक्स एन, बस केवल इसकी पावर एक, क्योंकि ये एक फैक्टर में है, बस यही आंसर है।
N minus one N minus yes sir. ठीक है सर।
उतारिए जल्दी से। देखो बच्चों, मैंने पहली एक्सरसाइज के आसान आसान क्वेश्चन सब करवा दिए हैं, अब मुश्किल मुश्किल तुम करना, ठीक है। जो कोई प्रॉब्लम होगी तो बता देना। और जैसे ये बच्चे जो वीडियो देखते हैं वो एक बार जो है ना, यदि कोई प्रॉब्लम हो ना करवानी हो तो आज जैसे हमने ये स्टार्ट करा था तो ठाके इसका जो है व्हाट्सएप पे भेज दिया करो, ये क्वेश्चन करवा दियो कल को, ठीक है बच्चों, इन्हें करिए।